बिहार सरकार और केंद्र सरकार मिलकर बिहार के तरक्की में नए आयाम गढ़ते नजर आ रही है। बिहार में नए वित्तीय वर्ष यानी 2022-23 में मुख्यमंत्री ग्राम संपर्क योजना के तहत 6000 किलोमीटर लंबी ग्रामीण पथों का निर्माण ग्रामीण कार्य विभाग कराएगा। वहीं प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना में 2500 किलोमीटर लंबी सड़क बनाई जाएगी। इसके साथ ही 9000 किलोमीटर लंबे ग्रामीण पथों की मरम्मती और अनुरक्षण कराने का लक्ष्य भी तय किया गया है। ग्रामीण विकास मंत्री जयंत राज ने बुधवार को विधान विधान परिषद में विभाग के 2022-23 बजट पर चर्चा के बाद सरकार के जवाब में सदन को यह जानकारी दी। इसके साथ मंत्री के प्रस्ताव पर सदन से दस हजार छह सौ ग्यारह करोड़ छियानवे लाख दस हजार रुपए का बजट ध्वनि मत से पारित हो गया। मंत्री ने बताया कि सड़क किनारे पौधारोपण के साथ ही अनिवार्य सड़क सुरक्षा मानकों का प्रावधान किया जाएगा। 12,555 किलोमीटर लंबी 1660 सड़कों का सर्वे भी कर लिया गया है। ग्रामीण पथों का थ्री इमेजिंग कैमरा के जरिए निरीक्षण कराया जाएगा। सड़कों की गुणवत्ता बेहतर रखने के लिए इंजीनियर और संवेदकों की ट्रेनिंग कराई जाएगी। राज्य सरकार केंद्रीय एजेंसियाँ द्वारा छुटे हुए अधूरे कार्यों को वर्तमान स्थिति में वापस लेते हुए इसे प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के राज्यांश मद से पूरा कराया जाएगा। अब तक पचपन हजार दो सौ एक दशमलव नौ एक किलोमीटर में से बावन हजार नौ सौ तिरासी दशमलव जीरो नौ किलोमीटर लंबाई के ग्रामीण पथों का निर्माण कार्य पूरा कर लिया गया है। इतना ही नहीं, इस मामले में तो सड़कें तो बन ही रही हैं और जो ग्रामीण लोग हैं उन्हें खाद्य सुरक्षा कितना मिल रहा है और जो शहरी लोग हैं उन्हें कितनी सुरक्षा दी जा रही है, इसको लेकर भी चर्चा हुई है। खाद्य एवं व उपभोक्ता संरक्षण मंत्री लेसी सिंह ने जानकारी दी कि राज्य में ग्रामीण क्षेत्र के पचासी दशमलव एक दो प्रतिशत और शहरी क्षेत्र के चौहत्तर दशमलव पाँच तीन प्रतिशत आबादी यानी कुल आठ दशमलव सात एक करोड़ लोगों को खाद्य सुरक्षा योजना के तहत अनाज उपलब्ध कराया जा रहा है। विधान परिषद में बुधवार को बजट पर चर्चा के दौरान मंत्री ने सदन को यह जानकारी दी। मंत्री ने कहा कि कोरोना काल में केंद्र सरकार द्वारा प्रत्येक लाभुक को पाँच पाँच किलो अतिरिक्त अनाज मुफ्त दिया गया। बायोमेट्रिक सिस्टम से लाभुकों को भी अनाज दिया जाता है। कल्याणकारी संस्थानों व छात्रावास योजना के तहत एस सी एस टी पिछड़ा वर्ग व अति पिछड़ा वर्ग और अल्पसंख्यक वर्ग के छात्रावासों में रह रहे छात्र छात्राओं के लिए प्रति माह 15 किलोग्राम मुफ्त खाद्यान्न और door to door step delivery के माध्यम से उपलब्ध कराया जा रहा है। 2022-23 के लिए स्कीम मद में एक तिरसठ करोड़ इकहत्तर लाख और स्थापना मद में एक सौ इक्यावन करोड़ चौबीस लाख अट्ठाईस हजार का बजट पारित किया गया है। यह तो खाद्य सुरक्षा योजना का ही एक हिस्सा है, जिसके तहत शहर हो या ग्रामीण क्षेत्र के लोग सबको इस सुविधा का लाभ दिया जा रहा है। लेकिन जब सड़कों की और पुलों की बात करते हैं तो बिहार में लगातार सड़कें बनाई जा रही हैं ताकि आवागमन जो है वो ज़्यादा सुगम हो सके। पटना की बात करें तो यहाँ पर पुल और इतने बनाए जा रहे हैं कि पूरा सड़कों सड़कों का जाल और एलिवेटेड रोड का भी जाल पटना में बिछने वाला है, जिससे यातायात सुगम होने वाला है। दरभंगा, मुजफ्फरपुर, मुंगेर, सहरसा समेत कई राज्यों में बड़ी बड़ी सड़कें बनाई जा रही हैं, जिससे यात्रा और भी आसान हो जाएंगी। वहीं अब प्रदेश में 6000 किलोमीटर ग्रामीण सड़क का निर्माण होगा, जो कहीं ना कहीं गांव के लोगों के लिए सुविधा में एक और इजाफा ही माना जाएगा।